यूट्यूब छोड़ देने का मन आ रहा है, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो आप मैं मैं बता रहा हूँ आप उसी को याद करना। अरे यार ऐसी स्थिति ना हो जाए कि साला घर में पेंट करने को पैसे नहीं रहे, अच्छे से उन लोग खा भी नहीं पा रहे हैं यार। लड़कियों को देखो बे, तुम लड़कों को बोल रहा हूँ, लड़कियों को देखो कितना ज्यादा काम कर रही हैं, कैसे मर्द हो बे। जय श्री राम। मैं बहुत दिन से वीडियोस बना रहा हूँ, वीडियो पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। बड़े बड़े क्रिएटर्स ने जो जो काम बोले हैं मैंने सारे वो काम अपने यूट्यूब चैनल पे किया हूँ, टैग्स लगाया हूँ, डिस्क्रिप्शन लिखा हूँ, व्यूज़ ही नहीं आ रहे। अच्छे अच्छे थंबनेल्स बनाया हूँ, व्यूज़ ही नहीं आ रहे, आखिर मैं क्या करूँ? तो आपने एकदम सही वीडियो पे क्लिक किए हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जल्दी से जल्दी 2000 सब्सक्राइबर्स कैसे अचीव कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने के पहले मैं आपको एक बात बताता हूं, उसके बाद मैं आपको बाद में बताऊंगा वो बात कि आप कैसे अचीव कर सकते हैं। बस आप मेरी ये बात पहले सुन लीजिए। दोस्त देखिए, आप यूट्यूब पे आए हैं, यूट्यूब पे काम, मैं थोड़ा सा लाइफ से रिलेटेड बातें बताता हूँ। यूट्यूब से यूट्यूब और लाइफ को दोनों को जोड़ के मैं आपको मिक्स करके बात बताता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ। मैंने मतलब मेरी मम्मी हमेशा मुझसे बोलती थी कि ऐसे ऐसे घर वो देखी हैं और हर घर की स्थिति दस बीस साल में दस बीस साल में बदलती है, पाँच साल में भी, पाँच साल में नहीं, दस से बीस साल में बदलती बदलती है। मम्मी मेरी बोलती थी। और मैंने अब ये चीज़ गौर किया हूँ, यूट्यूब के आने के बाद ये सारी चीज़ें और भी बदल चुकी हैं। आप देखे होगे, अभी बताता हूँ समझोगे। जैसे किसी भी किसी के भी फादर होते हैं, वो जॉब कर रहे हैं, उसके बाद जो लड़के उनके रहते हैं, अगर जो उसके फादर मान लो जॉब कर रहे हैं, लड़के अगर नालायक निकल गए तो जो इसके पापा जोड़ के रखे हैं, इसके फादर जोड़ के रखे हैं, वो इसने पूरा उड़ा देगा, मतलब ये पूरा उड़ा देगा वो। लेकिन एक फादर ऐसा भी है, एक फादर जॉब उतना अच्छा नहीं कर रहा है, जैसे तैसे करके अपने बच्चों को पाला, जब इसके बच्चे बड़े हुए इन्होंने जॉब पकड़ी और उसके बाद जॉब पकड़ के अपने घर की स्थिति बदल दी। कि, कितनी कितना समय लगा? सिर्फ दस बारह साल में हर घर की स्थिति ऐसे ही बदलती है यार। मैंने देखा हूँ लाइव। यूट्यूब के आने के बाद तो आप आप खुद देखे हो, टोटली ज़िंदगी चेंज हो गई है। जिनके फादर कुछ नहीं करते थे वो लड़के कितना ज़्यादा ऊपर जा चुके हैं और करोड़ों करोड़ों के मकान बना रहे हैं। आप खुद सारी चीज़ें जानते हो, आप खुद ये सारी चीज़ें देखे हो। यूट्यूब के आने के बाद तो मतलब चीज़ें पूरी तरह से बदल गई, लेकिन इसके पहले भी एक छोटी सी जॉब करके लड़के अपने घर की स्थिति बदल देते थे। मैंने देखा हूँ यार एग्जाम्पल, मैंने देखा एक मेरे घर के सामने एक लड़का रहता था, उसके फादर गवर्नमेंट जॉब करते थे। वो लड़का पूरी मक्कारी किया ज़िंदगी भर, पूरी मक्कारी किया। आज उसके पापा की डेथ हो चुकी है और उसके घर की स्थिति अब बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, बहुत ही ज़्यादा ख़राब। उसके पापा चार्जमैन थे फैक्ट्री में, अच्छे से उन लोग रहते थे। आज उसके घर में मैं गया था अभी कुछ दिन पहले ही गया, तो देखा यार उसके घर में पेंट नहीं है, मतलब पुताई नहीं हुई है, ऊपर से छत उसकी चू रही है टप। अभी गर्मी का समय है तो पूरी धूल ऊपर से आ रही है। उसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो घर को ठीक करा ले। कैसे? खैर मक्कारी किया उसने, वो बात तो अलग है। तो ये चीज़ कैसे हुई, कितने समय कित, कितना समय लगा? दस से बीस साल लगा। स्थिति देखो कैसे पलटी है। जोगी जो जोगड़ झुप्पी में रहते थे लड़के, झोपड़ी में, वो अच्छे अच्छी जगह चले गए। कोई अच्छी जगह जो रहता था वो नीचे आ गए। तो कैसे हुआ ये सब? हर दस बीस साल में हर घर की स्थिति चेंज होती है, होती ही है। मैं एक लड़के को और देखता था, मैं जहाँ रहता था ना पहले, अभी तो ये नया घर बनवाया हूँ, जहाँ मैं पहले रहता था वहाँ बहुत बैकवर्ड मतलब लोग रहते थे। तो उसकी मम्मी घर पे बर्तन वर्तन धो के काम करके जैसे तैसे उनके अपने बच्चों को पाली थी। आज वो सारे बच्चे जॉब करने लगे और उसकी मम्मी हालांकि अभी भी काम करती है, लेकिन अच्छी स्थिति हो गई है उनकी। कैसे हुई? वो लड़के ने काम किया। आप आज अब यूट्यूब देखो, यूट्यूब आ गया है ना तो बहुत हम लोग के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। हम लोग पूरी तरह से चेंज हो सकते हैं, हर अपनी पूरी लाइफ बदल सकते हैं, आने वाली जनरेशन बदल सकते हैं, पिछली पूरी जनरेशन बदल सकते हैं, पिछली तो खैर छोड़ दो, आने वाली जनरेशन को बदल सकते हैं। कब? जब हम यहाँ पे काम करेंगे तब। और नहीं करोगे तो जो स्थिति आपकी आज है ना, फिर वही है कि घर में, मैं गलत बोल नहीं रहा हूँ कि हो जाए, वही स्थिति हो जाएगी कि घर में पेंट कराने कोई पैसे नहीं रहेंगे आपके पास, अगर आप डीमोटिवेटेड रहोगे, काम नहीं करोगे तो। ये चीज़ होती ही होती है यार। आप देखो हर घर की स्थिति 10 से 20 साल में बदलती है, क्योंकि उसके बच्चे अगर लायक हुए तो हो जाएगा ठीक, नालायक हुए तो डूब गया काम, हो गया काम तमाम। तो आप अगर यूट्यूब पे हो तो काम करो यार, क्यों डीमोटिवेटेड होते हो? हमेशा अगर काम करते रहोगे, धीरे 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 ग्रो कर जाओगे। वीडियो ही नहीं बनाओगे तो कैसे ग्रो करोगे यार? वीडियो तो बनाना पड़ेगा ना। 1000 सब्सक्राइबर्स कोई बड़ी बात नहीं है, 4000 घंटे कोई, यूट्यूब बहुत छोटी चीज़ है यार, बहुत छोटी चीज़ है। आप अभी उम्र क्या है यार कि तुम इतना डीमोटिवेटेड हो रहे हो यार? काम तो करो, अभी अभी आए हो, मुश्किल तो लगेगा। बाहर जाओगे, बाहर जाओगे जॉब करने, 10 घंटे 12 घंटे दोगे, कितना मिलेगा सैलरी? 10,000 12,000, बहुत दिया, बहुत दिया तो 20,000, वो भी एक समय बाद मिलेगा। यूट्यूब पे 1 घंटे काम करके आप 10,000 20,000 आराम से निकाल लोगे। और ऐसे में आप डीमोटिवेट हो रहे हो, कैसे काम चलेगा दोस्त? अपने घर की स्थिति नहीं ठीक करना है क्या? अगर आपको जब कभी भी लगे कि यार यूट्यूब छोड़ देने का मन आ रहा है, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो आप, मैं, मैं बता रहा हूँ, आप उसी को याद करना, अरे यार ऐसी स्थिति ना हो जाए कि साला घर में पेंट करने को पैसे नहीं रहे, मतलब अच्छे से उन लोग खा भी नहीं पा रहे हैं यार। सच बता रहा हूं मैं आपको, जिसके, जिसके फादर चार्जमैन थे, अच्छे से बिल्कुल चौड़े से दिन भर घूमता था लड़का, वो अलग अलग गाड़ियां खरीदा, खूब शौक किया, आज अपने परिवार को पालने के पैसे नहीं है उसके पास। क्यों नहीं? क्योंकि वो खुद गलती किया, वो खुद अपने मतलब पूरे पैसे लुटा दिया, वो खुद कुछ किया नहीं। आप भी अगर यूट्यूब पे होके कुछ नहीं करोगे तो कैसे काम चलेगा यार? यूट्यूब पे आपको अगर ग्रो होना है ना, मैं सिंपली बता रहा हूँ, सिंपल बता रहा हूँ, देखो आपको कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, आप हर दिन एक एक वीडियो अपने चैनल पे डालो। आपकी एज कम है, अगर आपकी एज कम है तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट है, बहुत ज़्यादा, मैं बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट है, क्योंकि आपने सिर्फ 2 साल 2.5 साल तक, अगर ज़्यादा मैं बता रहा हूँ, 2-2.5 साल तक काम कर दिए ना, आपका चैनल पक्का है कि ग्रो हो जाएगा। 1 साल तो खैर कम है, 2-2.5 साल में पक्का ही है कि ग्रो होगा। यूट्यूब उनके लिए बहुत सही है जो बच्चे हैं, अभी अभी जो ज्वाइन किए हैं, 1 साल 1.5 साल बाद अगर 25-30 साल मान लो मेरी एज में आके आप यूट्यूब शुरू करोगे तब थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि अगर ग्रो नहीं कर पाता है तो फिर आप कैसे काम करोगे, कैसे सर्वाइव करोगे। लेकिन अगर आप एक स्टूडेंट हो, एज कम है, आप ढाई साल दो आंख बंद करके, कुछ भी सोचना नहीं है, अरे नहीं हुआ तो जॉब तो करना ही है यार, यूट्यूब तो हमारे लिए प्लस पॉइंट था कि आ गया, नहीं आता तो जॉब तो करना ही था ना आपको। तो इसको ऐसे ही सोच के चलो, दो ढाई साल दो, आराम से दो, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं आ रहे हैं व्यूज़, नहीं आने दो, आएंगे आएंगे यार। आप ऐसे डीमोटिवेट मत हो। घर की स्थिति अगर आपको अपनी बदलना है तो आपको यार बेड़ा उठाना पड़ेगा दोस्त, मुश्किल तो होगी यार। ऐसे बिना मुश्किल के घी बनने के लिए कितना जलता है सोचो। एक हीरा, वो भी बनने के पहले, हीरा बनने के, डायमंड बनने के पहले कितना जलता, कोयले से निकलता, उसका कितना उसको पीटा जाता है, तब जाके उसकी वैल्यू होती है। घी को भी पहले क्या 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 प्रो, कितनी सारी प्रोसेस से जलाओ, मथो, ये सब करो, मथो मतलब ऐसे ऐसे पूरा मलो उसको, उसके बाद जाके वो घी बनता है। हर चीज़ की प्रोसेस में टाइम लगता है यार। यूट्यूब पे आओ टाइम लगेगा आपको। अगर एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने तो वीडियो अपलोड करने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। एक कैटेगरी पकड़ के आप चलो, एक नीश पकड़ के आपको चलना है, हर दिन की वीडियो अपलोड करना है। टाइटल टाइटल छोड़ो, थंबनेल, थंबनेल आपको ऐसा बनाना है, थोड़ा सा क्लिक बेट, क्लिक बेट यूज़ कीजिए, थोड़ा सा मतलब ऐसा इम्पॉसिबल टाइप की चीज़ें लिखिए थंबनेल्स में, ताकि लोग देखें तो लगे अरे ये क्या है यार, ये कैसे पॉसिबल है, उस पर क्लिक करें देख के। उसके अलावा कोई शॉर्टकट नहीं है कि आप आज यूट्यूब पे ग्रो कर जाओगे। हर दिन की वीडियो जब हम जैसे क्रिएटर्स डाल रहे हैं तो आपको तो डालनी चाहिए ना यार। आप खुद समझदार हो यार, आप सब चीज़ देखे हो, लड़के कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं यूट्यूब की बदौलत, और आप डीमोटिवेट हो रहे हो कि व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। उनको भी तो नहीं आते थे यार व्यूज़, व्यूज़ नहीं आए। अच्छा दो चीज़ भी होती है यार, अगर व्यूज़ नहीं आ रहे तो छोड़ दो यूट्यूब, क्यों परेशान हो, मत करो। लेकिन आप छोड़ भी नहीं रहे हो यार, यार तो अगर परेशान हो तो छोड़ दो ना भाई, करो ही मत। क्यों आप अपने दिमाग पे बिल्कुल टेंशन लेके पाल रहे हो कि साला अगर कोई बीमारी हो जाएगी तो उसमें अलग खर्चा आ जाएगा। बीमारी बीमारी कम से कम ना हो आपको, लेकिन अगर हो यहाँ पे तो काम करो ना यार, दिल से काम करो। मैं बता रहा हूँ, हर चीज़ पाँच साल का टाइम लेती है, हर अच्छी चीज़ पाँच साल का टाइम लेती है। पाँच साल दो यूट्यूब को, उसके बाद अगले दस साल में ना आप अपने घर की स्थिति बदल दोगे, और ऐसी बदलोगे, ऐसी बदलोगे कि आप खुद नहीं सोच सकते थे। आपके माँ बाप क्या सोचेंगे यार, आप खुद ही नहीं सोच सकते, ऐसी स्थिति बदल जाएगी। यूट्यूब की पावर आप तो खुद ही जानते हो, लेकिन फिर भी डीमोटिवेटेड हूँ, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, गजब बात करते हो यार। ठीक है यार, वीडियो क्या लंबी करूँ, ऑलरेडी आठ मिनट की बन चुकी है वीडियो। बस इस वीडियो के लिए इतना ही। और बनो यार, आप अपने घर के वो लड़के बनो, या आप अपने घर की वो लड़की, लड़कियों लड़कियों को देखो बे, तुम लड़कों को बोल रहा हूँ, लड़कियों को देखो कितना ज़्यादा काम कर रही हैं, कितना ज़्यादा आगे ग्रो कर रही हैं। तुम कैसे मर्द हो बे?
मर्द होके तुम मतलब कलंक। मैं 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 बिहार से हूँ, है ना। जब मैं स्कूल में था तो मेरे भैया मेरे को एक कोचिंग पढ़ाते थे, तो वो बोलते थे तुम तुम साले बिहारी के नाम पे कलंक हो। मतलब क्यों? तुम गवर्नमेंट जॉब नहीं कर रहे यार, पढ़ाई नहीं करते हो अच्छे से, तो वैसे ही तुम मर्द के नाम पे कलंक हो यार। ऐसे डीमोटिवेटेड होते हो छोटी छोटी बातों में। चलो लड़कियां लड़कियां रोती हैं, रो, रो, लड़कियां रोंटी होती हैं, चलो मानता हूँ लड़कियों का तो यार सबसे मेन अस्त्र होता है रोना, वो तो रो सकती हैं, लेकिन तुम नहीं रो सकते यार। तुम क्यों रोओगे यार? छोटी छोटी बात व्यूज नहीं आ रहे क्या यार? काम करो, ग्रो करोगे दोस्त, बिना काम किए ग्रो नहीं कर पाओगे। इज्जत करो लड़कियों की, कभी भी इज्जत करो, माँ की इज्जत करो, हर एक लड़की की इज्जत करो, हर किसी के माँ की इज्जत करो। हर सुबह उठो, सूरज देवता को जल दो, नहा धो के बढ़िया अगरबत्ती जलाओ, सुबह शाम दोनों समय पूजा करो, एक समय पूजा करो। देख मैं मैं अपनी वीडियो में बोलता हूँ, एक दो वीडियो में बोला हूँ, फिर से आज बोल रहा हूँ। देखो क्या है, हर वीडियो ना हर किसी के सामने नहीं जाती है, उसलिए मेरे को बात करना पड़ता है, हर वीडियो में बताना पड़ता है। ऑडियंस इतनी सारी है, करोड़ों में ऑडियंस है, वीडियो पे व्यूज़ कितने आ रहे हैं मेरे, एक हज़ार दो हज़ार, तो हर किसी के पास जाती नहीं है। मैं देखो हम लोग कितनी आसानी से बोल तो देते हैं कि यार पंजाबी बहुत ताकतवर होते हैं, दिलेर होते हैं, किसी से डरते नहीं हैं, समझना बात को। ऐसे ही मुस्लिम जो होते हैं बहुत दिलेर होते हैं, बहुत ताकतवर होते हैं, किसी से डरते नहीं हैं। ये दोनों का विल पावर बहुत स्ट्रांग होता है। ऐसे ही क्रिश्चियनिटी में अगर आप जाएं तो उनको भी आप बोल देते हैं क्रिश्चियन लोग बड़े मजबूत होते हैं यार, किसी से डरते नहीं हैं, पावरफुल होते हैं। अगर आप इन तीनों को देखेंगे, है ना, अगर अगर इन तीनों को देखेंगे तो क्रिश्चियन कहाँ जा रहा है? चर्च। मुस्लिम जो है कहाँ जा रहा है? आ, मस्जिद, नमाज पढ़ रहा है। क्रिश्चियन चर्च में जाके वो लोग का भी कुछ होता होगा, वो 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 लोग वो लोग पढ़ते हैं। वैसे ही मुस ये सॉरी पंजाबी लोग गुरुद्वारे जा रहे हैं, पाठ कर रहे हैं। तो ये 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 सारे लोग जब अपने भगवान की पूजा करते स्ट्रांग बनते हैं इससे। तुम हिंदू हो और तुम हिंदुओं के मंदिर नहीं जा रहे हो, सोचो ये बात। हिंदुओं मतलब हमारी क्या संस्कृति है यार, अपनी संस्कृति को तुम खुद छोड़ रहे हो, घर पे बैठे हो, मंदिर जाओ ना यार, हफ्ते में एक दिन मंदिर जाओ, घर में बैठ के चलो रामायण पढ़ो, हनुमान चालीसा पढ़ो, लक्ष्मी जी का पाठ पढ़ो, दुर्गा जी का पाठ, कुछ तो करो यार, इससे आपको शक्ति मिलेगी। भगवान का नाम लेने से, भगवान का नाम जपने से ना हमारी मानसिक मानसिक स्थिति अच्छी होती है और हमको विल पावर हमारा मजबूत होता है, हमको शक्ति मिलती है अंदर से। तुम खुद करते नहीं हो और उसके बाद बोलते हो कि यार वो तो अच्छा मजबूत है यार, उसके साथ अच्छा हो रहा। क्यों होता है अच्छा? क्योंकि देखो आप अधिकतर मुस्लिम्स मस्जिद जाते हैं, अधिकतर पंजाबीज जो रहते हैं गुरुद्वारे जाते ही जाते हैं, और वो लोग क्रिश्चियनिटी वाले जो हैं चर्च जाना ही जाना है, लेकिन तुम हिंदू, तुमको तो मंदिर जाना ही जाना नहीं है। कैसे काम चलेगा दोस्त? जाओ, करो पूजा पाठ, विश्वास रखो, ईश्वर में आस्था रखो। हर दिन सुबह उठो, सूरज देवता को बढ़िया जल दो, जल देने के बाद दो अगरबत्ती जलाओ। अगरबत्ती जलाने के बाद, अगरबत्ती भी पता आपको कौन सी जलानी चाहिए? धूप अगरबत्ती जलानी चाहिए। वो वाली अगरबत्ती जो लंबी वाली आती है ना, उसको नहीं जलाना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसमें बांस रहता है और बांस को हिंदू में, हिंदू लोग बांस को कभी नहीं जलाते हैं। बांस को कभी नहीं जलाना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपना बांस बांस जला रहे हो अगर आप, तो इसका मतलब आप आप, आप अपना वंश को नाश कर रहे हो, अपने वंश को नाश कर रहे हो। बांस कभी नहीं जलाना चाहिए। तो धूप अगरबत्ती जलाया करो, कभी भी जलाओ तो धूप अगरबत्ती जलाओ। उसके बाद माँ बाप के पैर छुओ, सुबह उठ के ना पूरा पूरा पूजा पाठ करके माँ बाप के पैर छुओ। उसके बाद अपना काम का शुरुआत करो ना यार। घर से कभी बाहर निकलते हो, माँ हमेशा आपके घर में रहती हैं, अगर पिताजी आपके घर में रहते हैं, पैर छू के निकलो। ये सारी चीज़ें एक्स्ट्रा दुआएं जब आप लोगे ना तो एक्स्ट्रा ऊंचाइयों पे जाओगे। समझे बात को? हम लोग जब कुछ कुछ भी प्रोडक्ट खरीदने जाते हैं तो उस पर एक्स्ट्रा चीज़ मांगते हैं कि यार ये फ्री मिल जाए, ये फ्री, कितनी खुशी होती है। माँ की दुआएं तो आपके साथ हैं ही, हमेशा रहेंगी, नहीं भी पैर छुओगे तो भी रहेंगी, लेकिन एक्स्ट्रा कुछ करो आप। एक्स्ट्रा माँ के पैर छुओ, एक्स्ट्रा पिताजी के पैर छुओ, हर रोज़ छुओ। मतलब ऐसा नहीं कि आप दिन भर पैर ही छू रहे हैं मम्मी मम्मी मम्मी, रोज़ सुबह उठ के छुओ एक बार। घर से निकलो, अगर कहीं जॉब पे जा रहे हो तो छुओ, या स्कूल जा रहे हो तब छुओ, है ना। ये सारी चीज़ें करोगे तो माँ आपको एक्स्ट्रा दुआएं देंगी। समझते नहीं हो बात को यार। मंदिर वंदिर जाया करो, थोड़ा गीता पढ़ो, रामायण पढ़ो, पढ़ो, ये सारी चीज़ें करो, आपका चैनल ग्रो करेगा यार, करेगा ग्रो। खैर ये वीडियो कहाँ से शुरू, कहाँ की बात हो गई। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक है, उस लिंक पे क्लिक करके आप ज़रूर उस वीडियो को देखिए, क्योंकि वो सारी वीडियो पे फाइव स्टार रेटिंग्स हैं और मैंने नहीं दी हैं, आपने ही दी हैं। आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद करो वो वीडियो को। अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हो तो लिंक पे क्लिक करो, ज़रूर देखो, वो वीडियो आपको देखनी चाहिए। मैं ईश्वर से दुआ करता हूँ कि आपका चैनल जल्दी से जल्दी ग्रो करे और आप भी दो हज़ार बाईस में पैसा कमाएं और खूब पैसा कमाएं, और 2023 से तो फिर आपकी गाड़ी आसमान की तरफ उड़े, <laughs> गाड़ी नहीं फिर एरो एरोप्लेन बन जाए आपका चैनल। थैंक यू वीडियो देखने के लिए, प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में। Shree Sita Ram.